हेलो फ्रेंड्स, मैं MITHILESH KUMAR आपका स्वागत करता हूँ। स्टडी कर रहे हैं मेजरमेंट सिस्टम। तो मेजरमेंट सिस्टम में हम लोग देख रहे थे, इससे प्रीवियस वीडियो में देखा था कि कौन-कौन से एरर होते हैं और उसको किस तरीके से कंपनसेट किया जाता है, ठीक है। मतलब एनर्जी मीटर की बात हो रही थी कि आपका जो एनर्जी मीटर है उसमें किस तरीके का एरर हो सकता है, अगर एरर है तो how to compensate, उसको कैसे हम लोग कंपनसेट करें, ठीक है। तो वन बाई वन करके हम लोग ने तीन, तीन तरीके का एरर, एरर को देख लिया था, उसको कैसे कंपनसेट करें वो भी देख लिया था, ठीक है। इसमें जो चौथा जो, जो आपका एरर है वो है क्रिपिंग एरर। तो हम लोगों ने देखा था कि क्रिपिंग एरर में क्या होता है कि जो आपका आ, मतलब पोटेंशियल क्वाइल, क्वाइल है वो डायरेक्टली सप्लाई से कनेक्टेड होता है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ फ्लक्स आपका वहाँ पे क्या होगा, प्रोड्यूस होगा, ठीक है। जिसकी वजह से क्या होगा कि डिस्क के ऊपर टॉर्क प्रोड्यूस होगा और जो डिस्क रोटेट करेगी। ये उस केस में है नो लोड के कंडीशन में, जब मेरा लोड कनेक्टेड नहीं है। तो कहने का मतलब यही है कि जब मेरा कोई भी लोड कनेक्टेड नहीं है उस केस में भी आपकी डिस्क रोटेट करेगी, ठीक है। जब आपकी डिस्क रोटेट करेगी तो आपका जो रिकॉर्डिंग मैकेनिज्म है कुछ ना कुछ रिकॉर्डिंग को क्या करेगा, रिकॉर्ड करेगा, ठीक है। मतलब इसका मतलब ये होगा कि जब आपने कोई भी इलेक्ट्रिसिटी को यूज नहीं किया उसके बावजूद भी आपका जो मीटर का जो रीडिंग है वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, जबकि नहीं होना चाहिए। इसी को अपन बोले थे क्रिपिंग, ठीक है, कि ये आपका एक क्या होता है कि क्रिपिंग दोष होता है या क्रिपिंग इफेक्ट होता है, क्लियर। होना ये चाहिए कि अगर आ, हम लोग नहीं है या मेरा लोड कनेक्टेड नहीं है उस केस में जो एनर्जी का एनर्जी मीटर का जो आ, जो मतलब स्केल है वो आपका आगे नहीं बढ़े, वहीं पे कांस्टेंट रहे, ठीक है। जबकि ऐसा होता नहीं है, वो कुछ ना कुछ इंक्रीज होता रहता है। इस केस में क्या होगा कि अपने को लॉस हो जाएगा कि अपन यूज नहीं कर रहे हैं फिर भी अपन क्या कर रहे हैं कि उसका बिल पे आउट कर रहे हैं, क्लियर। तो then इसी दोष को दूर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो आपका एल्युमिनियम की डिस्क होती है, ठीक है, एल्युमिनियम की डिस्क होती है, ठीक है, और जो उसके सेंटर के, जो उसका सेंटर होता है, ठीक है, सेंटर में स्पाइंडल से कनेक्टेड होता है, उसको दोनों साइड में हम लोग क्या करते हैं, होल कर देते हैं, ठीक है। होल करने से क्या होता है कि जो फ्लक्स प्रोड्यूस होता है उस होल से पास आउट हो जाता है, ठीक है। तो then आपका जो, आपका जो टॉर्क है वो प्रोड्यूस नहीं होता है और जो डिस्क है, डिस्क बिल्कुल कांस्टेंट रहती है एट नो लोड के कंडीशन में, क्लियर। और जैसे ही आपका लोड का कंडीशन होगा डिस्क आपकी फिर से रोटेट करने लगेगी, क्लियर। तो देखिए यहाँ पे, sometimes the disc of the meter makes slow but continuous rotation at no load. जो आपकी डिस्क है ना वो नो लोड पे स्लो बट कंटिन्यूअस क्या करेगी, रोटेट कर, जैसे बोला जाता है ना कि अगर मान लीजिए कि अगर कहीं भी हल्का सा कोई बाल्टू भरा हुआ है, उसमें बूंद बूंद पानी टपकना चालू होगा तो पूरा का पूरा बाल्टी खाली हो जाएगा। तो ये स्लो तो रोटेट कर रहा है लेकिन कंटिन्यूअस रोटेट कर रहा है, तो धीरे धीरे करके हमारा मीटर का रीडिंग बहुत बढ़ जाएगा, ठीक है, बहुत भी बढ़ जाएगा। तो then उससे क्या होगा कि अपना जो अपन यूज नहीं कर रहे हैं फिर भी अपन बिजली का बिल क्यों दें, clear. When potential coil is excited but with no current flowing in the load, ठीक है, कि जब भी आपका लोड कनेक्टेड नहीं है, कोई भी करंट फ्लो नहीं हो रहा है, ठीक है, लेकिन जो पोटेंशियल कॉइल है वो तो सप्लाई से कनेक्टेड है, ठीक है। This is called creeping, इसी को हम लोग बोलते हैं क्रीपिंग, कि जब भी जब मेरा कोई लोड कनेक्टेड नहीं है फिर भी अपना जो डिस्क है वो स्लो मोशन में कंटिन्यूअस रोटेट कर रहा है, clear. This error may cause by due to, अब ये एरर किसके द्वारा होता है, due to over compensation for friction, ठीक है, एक्सेसिव सप्लाई वोल्टेज के कारण हो सकता है, ठीक है, वाइब्रेशन के कारण, स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड के कारण ये जो आपका क्रीपिंग इफेक्ट है वो आपका एनर्जी मीटर के कारण में होता है, ठीक है। अब इसको दूर करने का उपाय क्या है अपने पास, तो देखिए, in order to prevent this creeping two diametrically opposite holes are drilled in the disc. पहले ही बताया कि ये डिस्क है, ठीक है, इस तरीके से हम लोग दो क्या कर देंगे, इसमें होल्स कर देते हैं, दो आपका होल्स कर देते हैं, ठीक है। This cause sufficient distortion of the field, इसके कारण क्या होता है कि जो आपका फ्लक्स है वह डिस्टोर्ट हो जाता है, ठीक, खत्म हो जाता है, पास हो जाता है इस, इस होल से होकर, ठीक है। तो then आपका क्या होगा कि जो आपका डिस्क है इस पर कोई भी फोर्स या बल नहीं लगेगा और डिस्क क्या आगे रोटेट नहीं करेगी, clear. This result is that disc tends to remain stationary, और इसके कारण क्या होता है कि जो अपनी डिस्क है हमेशा क्या रहेगी, स्टेशनरी रहेगी, नो लोड कंडीशन में रोटेट नहीं करेगी, क्लियर है। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं इसमें क्या है, उसके बारे में हम लोग आगे देखते हैं हम लोग। आगे देखिए आपका जो टेम्परेचर एरर है, ठीक है, और वेरी और फ्रीक्वेंसी वेरिएशन है, ठीक है, <clears throat> स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो अगर बात करें कि देखिए टेम्परेचर एरर का कोई बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। इस तरीके से हम अपने एनर्जी मीटर को डिज़ाइन करते हैं कि इसका इफेक्ट अगर थोड़ा बहुत होता भी है तो ऑटोमेटिक क्या होता है, कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो जहाँ भी कॉइल होगा वहाँ पे कुछ ना कुछ हीटिंग इफेक्ट होगा, और हीटिंग, उस हीटिंग इफेक्ट की वजह से आपका क्या होगा कि टेम्परेचर इंक्रीज करता है, क्लियर। अगर टेम्परेचर की बात करें, अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है तो उसकी वजह से क्या होगा कि मशीन फेलियर हो जाता है, क्लियर। लेकिन जो आपका एनर्जी मीटर है, चूँकि एनर्जी मीटर को हम लोग इस तरीके से डिजाइन करते हैं कि जो आपका टेम्परेचर एरर है उसको हम लोग रिड्यूस रिड्यूस करते हैं। क्लियर है? ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं कि आपका कि टेम्परेचर एरर को किस तरीके से हम लोग रिड्यूस करें। क्लियर? कि जैसे पोटेंशियल कोयल है, करंट कोयल है, ठीक है, तो उसका तो जहाँ भी कोयल है जिसके अंदर करंट फ्लो हो रहा है तो वहाँ पर हीटिंग इफेक्ट आएगा, उसकी वजह से आपका टेम्परेचर में टेम्परेचर हो सकता है। और अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाए तो उसकी वजह से जो अपना सिंगल फेज एनर्जी मीटर है उसका जो वर्किंग है वो इफेक्टेड हो जाता है। लेकिन हम लोग इसको इस तरीके से डिज़ाइन करते हैं कि जो टेम्परेचर का इफेक्ट है वो ना के बराबर होता है। Clear? The error due to variation in temperature are very small. इस तरीके का जो मतलब एरर होता है वो एनर्जी मीटर के, के अंदर बहुत ही स्मॉल होता है, ठीक है, ना के बराबर हम लोग मानते हैं। Because the various effect produce tends to neutralize one other, ठीक है, कि बहुत सारा इफेक्ट यहाँ पे प्रोड्यूस होता है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, ठीक है, और वो जब एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं उसकी वजह से क्या होता है कि जो आपका टेम्परेचर इफेक्ट है वो क्या हो जाता है, वो रिड्यूस हो जाता है। क्लियर है? आगे देखिए इसी में the resistance of the disc of the potential coil and characteristics of magnetic circuit and the strength of brake magnet are affected by change in temperature. अगर आपका टेम्परेचर चेंज होता है कि तो उसकी वजह से आपका देखिए कि resistance of the disc of the potential coil, ठीक है, मैग्नेटिक सर्किट और जो ब्रेक ब्रेकिंग मैग्नेट का जो स्ट्रेंथ है वो आपका इफेक्टेड हो सकता है अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा वेरी करता है, ठीक है। जब इनके जब इनके ऊपर असर पड़ेगा तो आपको ऑब्वियस सी बात है कि जो एनर्जी मीटर का ओवरऑल परफॉर्मेंस है, ठीक है, वो भी क्या हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा और मीटर अपना सही रीडिंग नहीं देगा, ठीक है। Therefore great care is exercise in the design of the meter to eliminate the error due to temperature variation. Clear? तो जन जब भी हम लोग मीटर बनाते हैं तो इस तरीके से हम लोग ध्यान में रखते हैं कि जो मीटर का हम लोग डिजाइन करते हैं उसमें जो टेम्परेचर वेरिएशन के कारण जो एरर हो सकता है उसको हम लोग क्या कर देते हैं, एलिमिनेट कर देते हैं। तो पहले उस तर, पहले ही हम लोग वो व्यवस्था रख देते हैं, ठीक है, कि हम लोग मीटर का जब डिज़ाइन करते हैं कि जो टेम्परेचर का वेरिएशन के कारण कोई एरर होता है तो उसको कैसे एलिमिनेट करते हैं, ठीक है। और ऐसे भी इसका इफेक्ट क्या होता है, बहुत कम होता है, ठीक है, उस चीज़ को लिख दिया मैंने। Therefore great care is exercised in the design of the meter to eliminate the error due to temperature variation. तो जब भी हम लोग मीटर को डिजाइन करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा केयर करते हैं कि टेम्परेचर वेरिएशन के कारण जो एरर हो सकता है उसको हटाने की तैयारी पहले ही हम लोग मीटर में कर लेते हैं। क्लियर है? आगे देखिए फ्रीक्वेंसी वेरिएशन, ठीक है, The meter is design to give minimum error at a particular frequency. मतलब सीधी सी बात है कि अपने अंदर जो स्टैंडर्ड फ्रीक्वेंसी है फिफ्टी हर्ट्ज होती है, तो इस तरीके से हम लोग डिजाइन करते हैं कि, कि अगर हम लोग फिफ्टी हर्ट्ज सप्लाई दे रहे हैं तो उसमें ना के बराबर एरर हो अपने एनर्जी मीटर में, ठीक है। फिर भी अगर कुछ होता है तो हम लोग उसको एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। Generally fifty hertz. If the supply frequency changes resulting in a small error, ठीक है, अगर सप्लाई फ्रीक्वेंसी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो उसके कारण बहुत स्मॉल एरर आता है, ठीक है, और उस एरर का बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे थे कि किस तरीके से आपका जो बहुत सारा एरर है, ठीक है, और उस एरर को हम लोग कैसे न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, क्लियर है। लास्ट में एक और है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं कि वोल्टेज में वेरिएशन होता है, ठीक है, वोल्टेज में अगर वेरिएशन होता है तो then उस तरीके के एरर को हम लोग कैसे न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, क्लियर है। देखिए आगे, आगे देखिए, ठीक है, ये है वोल्टेज वेरिएशन, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे देखते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे देखते हैं हम लोग। बहुत इंटरेस्टिंग है वोल्टेज वेरिएशन में, ठीक है, कुछ पॉइंट्स है उसको बिल्कुल ध्यान में रखने का जरूरत है, ठीक है। वोल्टेज वेरिएशन में क्या होता है कि जैसे ही जो आपका पोटेंशियल कॉइल है वो आपका सप्लाई वोल्टेज से कनेक्ट होगा तो फ्लक्स क्या होगा, प्रोड्यूस होगा, और वो जो फ्लक्स है वो ड्राइविंग टॉर्क क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। और दूसरा होता है आपका ब्रेकिंग टॉर्क, ब्रेकिंग टॉर्क, ठीक है। तो ब्रेकिंग टॉर्क क्या होगा कि जो फ्लक्स प्रोड्यूस होना होगा ना उसका स्क्वायर का डायरेक्टली होगा, स्क्वायर का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि अगर हायर वोल्टेज पे हायर फ्लक्स होगा, ठीक है, और अगर then आपका हायर फ्लक्स प्रोड्यूस होगा तो उसके प्रोपोर्शन में आपका क्या होगा, ड्राइविंग टॉर्क प्रोड्यूस होगा, देन उसके स्क्वायर, उस फ्लक्स के स्क्वायर में क्या होगा, ब्रेकिंग टॉर्क प्रोड्यूस होगा। मतलब जब हायर वोल्टेज पे डिस्क तो आपने क्या करेगी, धीरे धीरे रोटेट करेगी। अगर हम लोग बात करें कि स्मॉल वोल्टेज पे, स्मॉल वोल्टेज पे जो आपका क्या होगा कि जो आपका डिस्क है वो, वो तेजी से रोटेट करेगी, ठीक है। तो ये सिंपल सा आपका वोल्टेज का वेरिएशन का फंडा है। देखिए इसमें the shunt magnet flux will increase, ठीक है, जो आप देखते हैं ना कि पोटेंशियल कॉइल, जो आपका शंट मैग्नेट होता है तो उस पर कॉइल लपेटा हुआ है तो उसको पोटेंशियल कॉइल बोलते हैं, ठीक है। तो बोला जाता है कि shunt magnet flux will increase, जो वहाँ पे क्या होगा कि जैसे हम लोग सप्लाई से कनेक्ट करेंगे वहाँ पे क्या होगा, फ्लक्स प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो उस फ्लक्स को हम लोग इंक्रीज कर सकते हैं, हाउ, कैसे, with an increase in voltage, ठीक है। तो शंट मैग्नेटिक शंट मैग्नेट फ्लक्स को हम लोग क्या क्या कर सकते हैं कि उस उसके फ्लक्स को इंक्रीज कर सकते हैं अपने सप्लाई वोल्टेज को। जैसे जैसे अपने सप्लाई वोल्टेज को बढ़ाएँगे वैसे वैसे आपका शंट मैग्नेट फ्लक्स जो है वो भी आपका शंट मैग्नेटिक फ़ील्ड है वो भी इंक्रीज करना क्या कर देगा, चालू हो जाएगा। अब जब वो इंक्रीज करना चालू करेगा तो अब देखिए आगे क्या होगा। The driving torque is proportional to the first power of the flux. जो आपका ड्राइविंग टॉर्क है, ठीक है, वो आपका जो है वो फ्लक्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। मतलब जितना फ्लक्स बढ़ेगा उसी के प्रोपोर्शन में आपका ड्राइविंग टॉर्क बढ़ेगा, ठीक है। यही ड्राइविंग टॉर्क डिस्क पे लगता है और डिस्क आपकी क्या होगी, रोटेट करती है। बट इसमें दूसरा पहलू भी है, वो देखिए क्या है, whereas braking torque is proportional to the square of the flux, ठीक है, जो आपका, ठीक है, जो आपका ब्रेकिंग टॉर्क है, ठीक है, वो स्क्वायर ऑफ द फ्लक्स है, ठीक है, ये फ्लक्स मान लो, फ्लक्स, ठीक है, कि whereas braking torque is proportional to the square of the flux, ठीक है, स्क्वायर ऑफ द फ्लक्स, ठीक है, कि मतलब क्या होगा कि ब्रेकिंग टॉर्क स्क्वायर में बढ़ेगा, ठीक है, स्क्वायर में बढ़ेगा आपका, ठीक है, जो आपका ब्रेकिंग टॉर्क है वो स्क्वायर में बढ़ेगा, sorry square of the flux, ठीक है, स्क्वायर ऑफ द फ्लक्स, ठीक है, कि मतलब कि यहाँ पे जितना यहाँ पे फ्लक्स है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, लेकिन इसी फ्लक्स जितना फ्लक्स होगा तो डायरेक्टली वो डबल जो है आपका ब्रेकिंग टॉर्क बढ़ेगा। अब ब्रेकिंग टॉर्क क्या होगा, ड्राइविंग टॉर्क का क्या करेगा, अपोज करेगा, ठीक है। और जब भी आपका ब्रेकिंग टॉर्क ड्राइविंग टॉर्क से ज्यादा होगा तो उस केस में आपकी डिस्क है वो स्लो रोटेट करेगी, ठीक है। तो इसी चीज को अपने ध्यान में रखने का है। The shunt magnet flux will increase, shunt magnet flux को इंक्रीज कर सकते हैं with increase in supply voltage, supply voltage को इंक्रीज करके। The driving torque is proportional to the first power of the flux, जो ड्राइविंग टॉर्क है वो फ्लक्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, whereas braking torque is proportional to the square of the flux, ठीक है। लेकिन जो आपका ब्रेकिंग टॉर्क है वो जो फ्लक्स के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है, clear. Therefore therefore if the supply voltage is higher than the normal voltage, अगर मान लीजिए कि जो सप्लाई वैल्यू है वो हायर है नॉर्मल वैल्यू के कंपैरिजन में, उस केस में क्या होगा, इस केस में आपका braking, the braking torque will increase की, क्योंकि क्या होगा कि जब वोल्टेज की वैल्यू ज़्यादा होगी तो जो आपका फ्लक्स की वैल्यू ज़्यादा होगी तो ड्राइविंग टॉर्क की वैल्यू ज़्यादा होगी, ठीक है, और उससे भी ज़्यादा कौन सा होगा, ब्रेकिंग टॉर्क होगा, ठीक है। तो देन क्या होगा, torque will increase, Much more than the driving torque. तो यहाँ पर जो ब्रेकिंग टॉर्क की वैल्यू है और ड्राइविंग टॉर्क से क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी, तो उसका रिजल्ट क्या होगा, and vice versa. Vice versa का मतलब कि अगर सप्लाई वोल्टेज कम होगा तो फ्लक्स की वैल्यू कम होगी, तो ड्राइविंग टॉर्क जो होगा वो फ्लक्स से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। और देन क्या होगा कि उसी तरीके से आपका ब्रेकिंग टॉर्क भी यहाँ पे कम प्रोड्यूस होगा, क्लियर, क्लियर, कम प्रोड्यूस होगा, clear. The result is that meter has tendency to run slow at higher, ठीक है। तो जब अपना सप्लाई वोल्टेज ज़्यादा होगा तो उस केस में क्या होगा कि जो आपका जो आपका, आपका डिस्क है वो स्लो रोटेट करेगा, ठीक है, नॉर्मल वैल्यू के कंपैरिजन में, ठीक है। Run slow at higher than normal voltage and fast at reduced voltage, ठीक है। अगर अपना वोल्टेज की वैल्यू कम है उस केस में जो ये क्या है, जो आपके डिस्क है वो फास्ट रोटेट करेगी, ठीक है। However the effect is small for most of the meter, ठीक है। बट इस तरीके का जो इफेक्ट होता है, ठीक है, हम लोग ऐसे इसको डिजाइन करते हैं कि इसकी, इसका इफेक्ट बहुत कम होता है मीटर के अंदर, clear. And is not more than 0.2% to 0.3%, ठीक है। तो वोल्टेज वेरिएशन जो है वो 0.2 से 0.3% से ज़्यादा नहीं होता है और इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है, clear. For a voltage change of 10% from the rated value, ठीक है, the small error due to voltage variation can be eliminated. अगर वोल्टेज वेरिएशन के कारण अगर कोई स्मॉल एरर हो, होता है तो उसको हम लोग मीटर को सही तरीके से डिजाइन करके उसको एलिमिनेट कर सकते हैं by the proper designing of magnetic circuit of the shunt magnet, ठीक, क्लियर। तो इस तरीके से वोल्टेज वेरिएशन के कारण <clears throat> अगर कोई एरर आता है <coughs> तो जो शंट मैग्नेट का जो मैग्नेटिक <coughs> जो शंट मैग्नेट का जो मैग्नेटिक सर्किट है उसको इस तरीके से हम लोग डिजाइन करते हैं कि इस तरीके का अगर <coughs> इस वोल्टेज का वेरिएशन होता है उसके कारण कोई एरर ना आए, अगर आता भी है तो उसको हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं, क्लियर है। तो बिल्कुल सिंपल सा है। तो फिर से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बार बार बोला जा रहा है कि अगर अपने वोल्टेज की वैल्यू ज़्यादा है तो उस टाइम पे, ठीक है, जो फ्लक्स की वैल्यू भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। जो फ्लक्स की वैल्यू है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, ड्राइविंग टॉर्क की, ठीक है। And braking torque is directly proportional to the square of the flux, ठीक है। जो ब्रेकिंग टॉर्क है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसका, स्क्वायर ऑफ द फ्लक्स का, ठीक है, स्क्वायर ऑफ द फ्लक्स, इसके स्क्वायर ऑफ द फ्लक्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इससे पहले मैंने ये कर दिया वो गलत था, ठीक है। Braking torque is directly proportional to the square of the flux, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि हायर वोल्टेज पे जो डिस्क है वो, वो स्लो रोटेट करेगी और आपका रिड्यूस्ड वोल्टेज पे वो डिस्क है वो तेजी से रोटेट करेगी, ठीक है। बट इस तरह का एरर अपने मीटर के अंदर बहुत कम होता है। अगर इस तरीके का एरर अपन होता है तो अपने शंट मैग्नेट के मैग्नेटिक सर्किट को इस तरीके से डिजाइन करते हैं कि वोल्टेज वेरिएशन के कारण जो एरर होता है वो उसको हम लोग एलिमिनेट कर दें। तो यहाँ पे जो आपका था एरर एंड their compensation वो खत्म होता है, ठीक है। अब भगवान मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।